मुंगेर में लगातार बढ रहा कोरोना के मरीज आज न समेथ 14 नए कोरोना संक्रमितों की हुई पुष्टी, जिले में एक्टिव केस की संख्या 91 हुई बता दें कि बिहार में कोरोना संक्रमन बेल गाम हो गया है, लगातार संक्रमितों की संख्या बढ़ती रही है, मुंगे मात्य चले कि बिहार में कोरोना की रफतार तेज हो गई है राज्य के सभी जिलों में लगातार कोरोना संक्रमित मरीजों की संखया बढ़ रही है इसी कड़ी में मुंगेर जिले में अब स्वास्थ त्यकर्मी भी कोरोना के चपेट में आने लगे है गुरुवार को जिले में 14 नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जिनमें एक A.N.M. भी कोरोना पॉजिटिव मिली 14 नए संक्रमित मरीज मिलने के बाद जिले में एक्टिव मरीजों की संख्या एक्यानवे हो गई है बही जानकारी देते हुए सिविल सर्जन डॉक्टर हरेंद्र कुमार आलोक ने बताया की जिले में एक महिला चिकित्सक समेथ 5 स्वास्थ्य करमी जिसमें 3 नज तथा एक पूरुष स्वास्थ्य करमी संक्रमित है गुरुवार को सदर पीएच सी में कार्यरत 40 वर्षिय एनेम कोरोना संक्रमित मिली है उन्होंने कहा कि मंगलवार को वो मासिक बैठक में हिस्सा लेने पीएच सी आई थी उसी बैठक के पहले इन्होंने गले में खराश होने की शिकायत पर अपना जाच कराया गुरुवार को आर्टी पीसी आर जाच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है जाच रिपोर्ट पॉजिटिव आने वाली महिला नस की स्थिती सामान्य है फिलहाल होम आईसोलेशन में रह रही है उनके संपर्क में आने वाले सदर पीएच सी के चार स्वास्थे कर्मियों का भी गुरुवार को जाच कराया गया है इनकी रिपोर्ट शुक्रवार को आएगी सभी लोगों से अपील करते हुए कहा कि कोरोना का संक्रमन में तेजी से फैल रहा है सभी लोग सतर्क और सावधान हो जाए जरूरी ना हो तो बेवजा घर से बाहर ना निकले कोरोना गाइडलाइन का पालन करे मास्क को हमेशा लगा कर रखे कोरोना का टीका अवश्य ले ले बच्चों का वेक्सिनेशन भी किया जा रहा है करना होगा संभल करना होगा काम करने व्यक्सिन देने जाता है काम करता है वाइड वर में काम करता है उसी कोई पूजेटिव होगा सब कोई ठीक है अभी तक नहीं आया है कितने मरीज होने पर कंटेंवेंट बनाते हैं कम से कम दो मरीज होगा तो कंटेंवेंट वर में इस अज़रोद है कि मास्क लोगा अने दुजिवना करें कि इज़र उधर महीं भूमें धी रखा शिर्टेश हास को साभून से बारबरत प्रश्य इसन करें और नवस्ट को ही में ही आया है तर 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 तर